Hi friends, welcome back. So हम बात करेंगे Incredible Industries शेयर के बारे में। This is requested video from one of my subscriber. तो जो करंट प्राइस चल रहा है शेयर का वो है 22.20 और आज हमें अराउंड एक लोअर सर्किट देखने को मिला है 5% का। तो फ्रेंड, ये शेयर किस सेक्टर से बिलोंग करता है? आयरन एंड स्टील प्रोडक्ट्स बनाती है कंपनी। आज के दिन का हाई था 24.25 एंड आज के दिन का लो था 22.05। 52 वीक हाई इसका 32 रुपीज़ है एंड 52 वीक लो है 18 रुपीज़। 5% का बैंड है जो इसमें हमें आज एक लोअर सर्किट देखने को मिला। जानेंगे आपको इस शेयर में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए एंड क्वार्टरली कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है, प्रमोटर होल्डिंग सब कुछ जानेंगे एंड एक शॉर्ट टर्म टारगेट भी प्रोवाइड करूंगी। टर्नओवर है कंपनी का 2.13 करोड़ का, मार्केट कैप काफ़ी कम है 103 करोड़ का। सोचिए 103 करोड़ के मार्केट कैप की कंपनी 22 रुपए पे पहुंची हुई है। सो ये एक काफ़ी अच्छी बात है। फंडामेंटल्स पॉजिटिव है, ईपीएस है 0.93, पी है 24 एंड आरओई भी पॉजिटिव है 3.57। आज बाइंग में ज़ीरो क्वांटिटी थी तो फ्रेंड्स एक लोअर सर्किट ही था एंड सेलिंग में जो प्रेशर था वो भी ज़्यादा नहीं है, 3260 अमाउंट का। प्रमोटर होल्डिंग अच्छी है शेयर की, 74.96% की प्रमोटर होल्डिंग है एंड पब्लिक की होल्डिंग है 25% की। तो फ्रेंड्स क्वार्टरली कंपनी कैसे परफॉर्म कर रही है, तो दिसंबर क्वार्टर का जो प्रॉफिट आया है वो है 1.42 करोड़ का, जबकि लास्ट क्वार्टर सितंबर में जो प्रॉफिट था वो था 0.27 करोड़ का। तो 0.27 करोड़ से कंपनी 1.42 करोड़ का प्रॉफिट दिया है। तो आज आप चाहे इसमें गिरावट है, आपको इससे घबराना नहीं है, ये शेयर बाउंस बैक कर जाएगा। मैं आपको बताना चाहूँगी आज मार्केट काफ़ी डाउन थी, निफ्टी मेटल्स भी 1.19% डाउन था। तो फ्रेंड्स आज कंप्लीट मार्केट डाउन थी, इसीलिए शेयर में हमें गिरावट देखने को मिली है। अदरवाइज प्रमोटर होल्डिंग अच्छी है एंड फंडामेंटल्स भी अच्छी हैं। शॉर्ट टर्म टारगेट 26 रुपीज़ का आप इसमें कंसिडर करके चलिए। Video is only for educational purpose, खुद से रिसर्च कीजिए तब जाके इन्वेस्टमेंट कीजिए। Thank you so much.